हेलो फ्रेंड्स, हमारे इस चैनल पर आपका स्वागत है। यदि आपने किसी भी multi state credit cooperative society में निवेश किया है तो यह वीडियो आपके लिए बड़े ही काम का है। राजस्थान Government ने ऑनलाइन पोर्टल की नई व्यवस्था शुरू की है, जिसके द्वारा कि multi state credit cooperative society के इन्वेस्टर अपनी कंप्लेंट जो है पोर्टल पर ऑनलाइन दर्ज कर सकते हैं। इसके लिए यह लिंक है W W W dot Rajsahakar dot Rajasthan dot gov dot in. यह लिंक राजस्थान सहकार की पोर्टल का लिंक है। इस लिंक को ओपन करते ही इसमें ऑप्शन है Credit Co-Operative Society के खिलाफ शिकायत दर्ज करें, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर फीड करना है और यहाँ चेक बॉक्स पर आपको क्लिक करना है कि आप शिकायत जो कर रहे हैं आपकी कंप्लेंट की सहमति से संबंधित है। और क्लिक करते आधार से जुड़ा जो मोबाइल नंबर है उस नंबर पर आपको ओटीपी का अलर्ट आ जाएगा और वह ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज करनी है। आधार में जो डेटा पहले से है, जैसे कि आपका नाम, पिता का नाम, एड्रेस ऑलरेडी डिस्प्ले करेगा। फिर आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालनी है। दूसरे सेक्शन में जिला जैसे कि सिरोही, society का नाम Adarsh credit cooperative society, branch Sirohi, customer ID बहुत ही ज़रूरी है जो कि आपके एफडी आदि सब पर प्रिंटेड होता है। सदस्यता क्रमांक डालना ज़रूरी है। फिर आपको Credit Co-Operative Society के अकाउंट नंबर को दर्ज करना है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि यदि आप एफडी के संदर्भ में शिकायत दर्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एफडी का अकाउंट नंबर देना होगा, न कि बचत खाते का अकाउंट नंबर। फिर आपको आईएफएससी कोड जो है यह मैंडेटरी नहीं है, यदि आप इसे नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। फिर कुल कितनी डिपॉजिटेड अमाउंट है उसके बारे में आपको नेक्स्ट सेक्शन में देना होगा। डिपॉजिटेड अमाउंट फिर उसमें डालना होगा। नेक्स्ट सेक्शन जो है रेमिटेंस से संबंधित है, उसमें डिटेल डालनी होगी, यानी कि आप जिस अकाउंट में पैसा प्राप्त करना चाहते हैं उस अकाउंट का आपको विवरण देना होगा, जैसे कि बैंक अकाउंट का number, IFSC code, bank account holder का नाम, बैंक की पासबुक या चेकबुक की फ़ोटो। यहाँ पर यह ध्यान रखना है आपको कि यह फ़ोटो जो है जेपीजी या पीडीएफ फॉर्मेट में कोई भी एक हो सकती है। आपको फ़ोटो की साइज़ 200 केबी से अधिक नहीं रखनी है। अब डिपॉजिटेड अमाउंट का विवरण आपको यहाँ देना होगा। यदि deposited amount FD, RD, MIS आदि की संख्या 10 से कम है तो आप रो वाइज डेटा फीड कर सकते हैं। यहाँ पर प्लस के निशान पर क्लिक करते ही नया रिकॉर्ड डालने की सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। यदि आपकी एफडी, आरडी और एमआईएस आदि की संख्या 10 से अधिक है तो आपको एक्सेल शीट में डेटा फीड करना होगा। इस एक्सेल शीट में जैसे कि डॉग का नाम, FD account number, deposited amount, Date of deposit, maturity amount, maturity date और फिर आपकी एफडी का फ़ोटो आप या आरडी का फ़ोटो आपको अटैच करना है और सभी डेटा फीड हो जाए तो आप उसे सेव करके आप अपनी उस फाइल को अपलोड कर दें। सारे विवरण को आप कंफर्म कर लें और यहाँ पर आप दर्ज करें बटन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आपके स्क्रीन पर Credit Co-Operative Society के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज कर दी गई है और कंप्लेंट नंबर स्क्रीन पर शो होगा और साथ ही मोबाइल जो कि आपके आधार से लिंक है उस पर भी कंप्लेंट नंबर का अलर्ट मैसेज आएगा। तो दोस्तों, आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि आप इस तरीके से अपने Credit Co-Operative Society में डिपॉजिटेड अमाउंट का विवरण सरकार तक आसानी से आप पहुंचा सकते हैं ताकि कोई भी प्रॉपर्टी अटैच की जाए तो आपको आसानी से डिपॉजिटेड अमाउंट का भुगतान मिल सके। तो दोस्तों, आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे कि आपको इससे संबंधित सूचना प्राप्त हो सके। Thanks for watching.